असलाम लेकुम डियर इस्टुडेंट क्लास एड कर चप्टर नमबर थार्ड कैयर जिस इन कॉमर्स इसके हम रीडिंग कर रहे थे हाफ रीडिंग हम लोग कर चुके तब नेक्स्ट पेज नमबर 23 से हम लोग स्टार्ट करेंगे इन प्रिविस लेक्टे वी आव लाइव लाइव थे इन कॉम्रेश अपर चुछ आप प्रिश इन कंवेंचिनल प्रफेश्चिन के बारे में हम ने सीखा कि आज के दोर में मार्डर्न टेकनोलोजी है उसको क्या इंपोर्टेंस दी जाती है या पिर पास्ट में सिरफ डॉक् करते थे से जा उनको ही ऊप्रफेश्चिन को क्यों लोग परफेश्चिन कोो प्रफेश्चिन को प्रफेश्चिन की अचा सबड़ नाऊ जो है तो चैंज अब ज के बारे में मैं डिसकस किया यह जो है टॉपिक हमारा इस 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 डायलोग बिट्वीन तीचर और इस स्टुडेंट्स अब अब टॉपिक ऑफ कामरेस कनवेशनल एड अनकनवेशनल प्रफेशन बहुत जाद इंट्रेस्टिंग वो लोग डिसकेशन करते हैं इसके अंदर इस भी प्राहता है था अनके सब्सक्राइब लोग अफिस में काम करता है अम WHO च smilesकुल के बारे मिन सब्सक्राथे हैं और accounts और accountant में difference यह होता है कि account जो account वो जगह जिस पे सारा money का हसाब किताब रखा जा रहा है accountant means जो person उसके बारे में हसाब किताब रख रहा है okay let's start sir what is sir what is account mr. kameran keeping records particularly of money is an account we have different accounts like business accounts and bank accounts असर जो है क्या करसिन पूछ रहा सार से काउंट क्या होते है तो उने बता रही है कि हम different money का जो record होता है इसको हम लोग account करते हैं और उसके लावा business accounts and bank accounts means बैने आपको बताया ना कि हर profession related of accounts जो है आ चुके हुए है keeping record particularly of money is called an account we have different accounts like business accounts and bank accounts it means an accountant is the person who handles the accounts is it not mr. kameran yes you are right a son raises his hand let me explain first an account shows the business transaction of an individual a group or a company accounts have a particular system of debate and credit or ins and outs ठीक है अब जो है सार जब उनको बताते हैं तो अवैसा किसी क्या कहता है means कि accountant वो person है जो accounts को handle करता है मिस्टर कामरान कहते हैं उनकी जो teacher है वो कहते हैं जी बिलकुल आपने ठीक कहा इतनी ही देर में ऐसा next student जो है अपना वो hand raise करता है रो वो क्या पूछ रहा है कि account जो है वो show करता है business transaction को as an individual भी और ग्रूप की form में भी और account जो है particular system होता है ins and out का कि जो सारा record होता है money का रखना होता है कि क्या चीज हमारे पास आई है कितना उनको profit हुआ है या कितना जो है हमारी investment होई है यह सारा system इसमें discuss किया जाता है for example अगर हम देखते हैं तो school में भी और डेली एक जो है balance sheet बनाई जाती है जिसमें ins or out सारे जो है जितने expenses school के लिए पैसे कर चुए या फिर जितने ज्यादा जो है फीसिस वगरा आई जो charges clear हुए उसके वारे एक sheet जो है prepare की जाते सेम आज हर profession में होता है उसका एक record रखा जाता है a bank account is a record of drawing and depositing money in a particular account by an individual or a group it may be grant or saving saving account is also called deposit account and accountants not only manage this account but they also advise people on how to use the assets and how to invest money इसका अलावा bank account के बारे में बिताया कि वह record रखता है depositing money का particular account में means अपना money वगारा बैंक में deposit करवानी है तो हर परसंट का लाइदा से एक account बनता है जो government employees होती है उनकी salary जो है bank accounts में भी आती है अब तो private employees जो है उनके लिए अकाउंट वगारा बने होते हैं तो उसमें जो है इनकी salary deposit वह लोग करवाता है करता है जो एक यह manage करता है और इसके लावा यह manage किस चीज़ को कह रहा है इस अकाउंट बट इन सब जो है अकाउंट होता है वह सारे account को manage करता है इसके लाव जो लोग होते हैं को advice करता है how to use their assets and how to invest money के अपने money को किस तरह assist कर सकते हैं किस तरह use कर सकता है means कि अगर आप bank में जो है अपने जिवर वगारा जमा करवाते हैं या फिर अपने money deposit करवाते हैं तो उसके भी जो आपको जो है benefits bank की तरफ से मिलते हैं ठीक है next देखे sir अहसन sir it seems an account is very powerful person and can deceive his company easily he should be wary on us is it not अब जो आहसन है वो क्या question कर रहा है कि sir इसका मतलब है कि जो accountant होता है वो बड़ी असानी से अपने company को जो है deceive कर सकता है उसको तो बहुत honor person होना चाहिए उसको बहुत जो है इमांदार होना चाहिए Mr. Kamran अहसन good you have raised a good point all of us should be honest whether someone checks us or not but we should know that an accountant is not so free an editor campaign point the IRS committed by an accountant he officially examines the business and financial records of a company आप देखें इसमें उन्होंने क्या चीज़ बताई है कि जो है सर कहरे है कि आप तुमने बहुत अच्छा point raise किया है हम सब को जो है honor होना चाहिए लेकिन हम साथ में वह भी यह बात भी बता रहे हैं कि मैं आप लोग नालिज में अजाफा कर दूं यह बात बताके कि accounts free नही accountant जो होता है वो बिल्कुँ अजाद नहीं होता उसके उपर भी check and balance रखा जाता जो auditor है उसकी RR को pinpoint कर सकता है क्योंकि सारी आप समझें कि जो अगर हम बात करते हैं कि सारी जो एक बैंक की बात हो रही है तो उसमें सारा जो है या किसी भी institution की बात हो रही है तो सारा दारों म accountant के पास ही record होता है तो इसलिए उसका बहुत अगर उस पर check and balance नहीं रखा जाएगा तो आपको बहुत बड़ा last हो सकता है ठीक है अवैस बड़ी लाइक टेल मोर अबाउट प्रफेशन रिलेटी तो बिजनस एंड अकाउंट मिन्स के बच्चे तो आप देख सकते हैं स्टोरी के अंदर यह बच्चे जो है डायलोग में बड़ी अच्छे तरीके से पारिस्पेट कर रहे हैं वह बार बार टीचर से किन च अब बच्चे को उस फील्ड की तरफ जिसके तरफ पैरंट समझ रहे होते हैं उनके बैटर उसकी तरफ उनको बेच जाता है चाहे बच्चों का उसमें इंट्रस्ट हो या ना टीचर जो पैरेंट सार्व उनका उनकी गाडलाइन के बगार अब कुछ नहीं कर्स लगते हैं लेकिन टीचर उनको को जो पैरेंट सो थे बीक्स दिहान रखना चाहिए कि घैरेशुड बी परापर गाडंस फ़र दे स्टुडआnd चाहिए जो यहां बच्चे का इंट्रस्ट उनको देखना चाहिए कि बच्चे का इंट्रस्ट कि सीज में उस फील्ड की तरफ उसको ले is called business the word of commerce and trader also used in the same sense business at a large scale especially between countries is called commerce and business takes a form of an enterprise a company or a commercial organization अब उनको बतारें कि business है कि business किस चीज़ का जो है वो activity है selling की खरीदने की बेचने की और supply जो मतमीज के आपने जो भी आपका अपना कारोबार है ना जिसमें आपके अपनी investment है और डेटिस काल business वो छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है नेशनल लेवल पर जो आ रहे हैं चाहिए आप कॉली चला रहे हैं या आपके को कोई बहुत बड़ी company है किस चीज़ की गुड्स की supplying की buying की सेलिंग की means आपका चोटा काम है या बहुत बड़ा काम है उसमें वो काम यब तब ही है when you are good manager चीक है last paragraph पढ़ते हैं अब जो है दाओद क्या question कर रहा है कि sir business क्या होता है Mr. Cameron boys you must know that each field of knowledge has its own terminology the words or phrases used in the in a special field of knowledge and profession have their particular sense उनको बता रहे हैं कि हर field के अपने professions होते हैं अपनी जो है उसमें यह जो है hotel management है human resources है retail management है similar business administration जो भी है उनका अपना एक जो है पूरा एक पूरा जो होता है उसको manage करने के लिए इस पर check balance रखने के लिए management होना जरूरी है ठीक है अगर management good होगी तो automatically आपका सारा काम जो है अपने आपका सारा जो है अच्छा staff है अच्छा perform करेगा ओके यह जो reading है आप लोगों ने वी transition करनी है इसको अच्छी तरह से जिचके इन जो terms हमने पढ़े हैं इनको अच्छी तरह से understand करना इनके बारे information असल करने हो के ला आफिस